राधे राधे आप सभी को। ठाकुर जी आप सभी को स्वस्थ रखें और मस्त रखें। आप सभी को एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज मैं आपको पापमोचनी एकादशी की व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ, जो पड़ रही है पाँच अप्रैल शुक्रवार के दिन। तो आप सभी को सुनाती हूँ मैं एकादशी की व्रत कथा। ध्यानपूर्वक पूरी कथा को सुने। धर्मराज पांडुपुत्र युधिष्ठिर ने पूछा, हे यदुनंदन, अब आप चैत्र मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम तथा उस दिन किस देवता की पूजा की जाती है, उसकी विधि क्या है और क्या फल है, यह सब कथा महत्व सहित वर्णन कीजिए। कि प्रत्यंचा डोरी बाँध उसके नेत्रों को संकेत बनाए और कूचों की कुरी बाण बना अदुधोसा को सेना नायक बनाकर मुनि के ऊपर अपना प्रहार किया। उस समय यह मेधावी मुनि भी हष्ट-पुष्ट तथा युवा आयु वाले थे। दूसरे कामदेव के समान प्रतीत होते थे। कामदेव के वश में होने वाली मंजू घोषा अप्सरा ने धीरे धीरे मधुर वाणी से वीणा पर गाना प्रारंभ कर दिया। वह मुनि भी उस अप्सरा के सौंदर्य और गाने पर मुग्ध हो गए। अदुधोसा ने मुनि को कामदेव से पीड़ित और अपने ऊपर आसक्त जानकर जिस प्रकार वायु के प्रभाव से लता वृक्ष से आलिंगन करती है, उसी प्रकार वह अप्सरा उस मेधावी मुनि से आलिंगन करने लगी। वह मेधावी मुनि भी कामदेव के प्रभाव में वशीभूत होकर उस अप्सरा के साथ बहुत काल तक रमण करते रहे। एक दिन अदुधोसा अप्सरा ने मेधावी मुनि से कहा, हे मुनि, अब मुझे बहुत काल रहते व्यतीत हो गया है, अतः मुझे स्वर्ग जाने की आज्ञा दीजिए। अदुधोसा अप्सरा के वचन सुनकर मुनि ने कहा, हे सुंदरी, तू अभी और आज इसी संध्या को तो आई है, अतः अभी कुछ काल तक मेरे पास और ठहर, प्रातः काल तू चली जाना। मुनि के आग्रह करने पर वह अप्सरा वहाँ पर ठहर गई और कुछ काल वहीं पर रहकर व्यतीत किया। एक दिन फिर अप्सरा ने मुनि के स्वर्ग जाने की आज्ञा मांगी। मेधावी ने कहा, हे देवी, अभी तो कुछ ही समय ही हुआ है, अतः अभी कुछ देर लिए और ठहरो। पर इस पर अप्सरा ने उत्तर देते हुए कहा, हे मुनि, आपकी रात्रि का तो अभी तक अंत होने वाला दिखाई नहीं देता। अब मुझे आपके पास आए बहुत समय हो गया है। अधुधोसा के वचनों को सुनकर मेधावी मुनि को ज्ञात हुआ और उन्होंने जब रमण करने के लिए समय का विचार किया तो सत्तावन वर्ष सात माह तीन दिन व्यतीत हो गए थे। यह जानकर वह मुनि उस अप्सरा को कालरूप जानने लगे। तब तो वह अपने तप नाश करने वाली अप्सरा की ओर क्रोधावेश में देखने लगे। उनके अधर क्रोध में कांपने लगे और समस्त इंद्रियाँ थरथराने लगी। उन्होंने उस अप्सरा को श्राप दिया कि हे दुष्टे, तू पिचासनी हो जा, तू महापापनी और दुराचारी है, तुझे धिक्कार है। मुनि के श्राप से वह अप्सरा पिचासनी बन गई। तब उसने प्रार्थना करके मुनि से कहा, हे मुनि, अब अब क्रोध को त्याग कर मुझ पर प्रसन्न हो जाइए और इस शाप को निवारण कीजिए। इसकी बात सुनकर मुनि ने शांत होकर कहा, रे दुष्टे, तूने मेरा बड़ा बुरा किया है, परंतु फिर भी मैं तुझे इस श्राप से मुक्त पाने का उपाय बताता हूँ। चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की पापमोचनी एकादशी का व्रत करने से तेरी यह पिचासनी का देह छूट जाएगी। तब मुनि ने उसे व्रत करने की विधि आदि सब बता दी। अपने पापों को प्रायश्चित करने के लिए वे मेधावी मुनि अपने परम पूज्य पिता के च्यवन ऋषि के पास आए। च्यवन ऋषि अपने पुत्र मेधावी को देखकर बोले, हे पुत्र, यह तूने क्या किया जो तेरे यह समस्त तप का अंत हो गया। तब मेधावी ने कहा, हे पिता, मैंने बहुत बड़ा पाप किया है, अतः कृपया करके आप मेरे इन पापों को नष्ट करने का उपाय बताइए। च्यवन ऋषि ने कहा, हे पुत्र, तुम चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की पापमोचनी एकादशी का व्रत करो। इसके करने से तुम्हारे समस्त पाप नष्ट हो जाएंगे। अपने पिता की आज्ञा मान मेधावी मुनि ने विधि पूर्वक उस पापमोचनी एकादशी का व्रत धारण किया, जिसके प्रभाव से उनके समस्त पाप नष्ट हो गए। उधर मचुधोसा अप्सरा भी पापमोचनी एकादशी का व्रत समस्त पापों से मुक्ति को हो पिशाचनी देह से छूट गई और सुंदर रूप धारण करके स्वर्गलोक को चली गई। लोमेश ऋषि ने कहा, हे मांधाता, इस पापमोचनी एकादशी के प्रभाव से मनुष्य के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। इसकी कथा श्रवण करने से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं और सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। हजारों गुना दान पुण्य का फल हमें प्राप्त होता है। सभी को एकादशी व्रत का नियम पूर्वक व्रत करना चाहिए। उस दिन हमें बिल्कुल फला।